हेलो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में और आज यहां पे हम लोग जो है यूरोप में राश्टवार का उदयर जो हम हिश्ट्रिक कर रहे हैं उसका यह सेकेंट पार्ट हम लोग करने वाले हैं ठीक है पिछले कुछ दिनों से यहा पर हम करण्डिणीं उट सकें और आपका जो यहां पर 100 क्यूस्ट का जो स्रीज है वह लागताद चल रहा है तो आप उसको भी जो है सो देखते रहिए और यहां पर सब्सक्राइब आए हैं तो कोई ज़रूद नहीं है कि यह अपर परतिया तिन आए थिक है क्योंकि इसमे तो इश को आपको छेजन का पर यहां पिर नहीं कर पाउगे तो आप आसानी से क्षर्ण करते हैं जैसा कि आपको मालूव है कि हमने लाश्ट की वीडियो में जो प्रस्ट संख्या 5 था वहाँ तक हमने complete कर लिया था ठीक है तो आज हम लोग जो है क्योचन नमर 6 से देखेंगे और आज का जो क्योचन नमर 6 है वो काता है कि बालकन छेत्र के निवासियों को क्या कहा जाता है ठीक है तो इनको क्या कहा ज दिख सकते हैं कि बालकन चेत्र के निवासियों को स्लाव कहा जाता है ठीक है इसके बाद जो अगला है क्योचन नमर 7 यह कहता है कि 1815 की बियना संधी से किसका संबंद है तो 1815 की बियना संधी है इससे जो संबंद रखता है कोन रखता है संबंद ड्यूक मेटर्निक का संबंद इससे है ठीक है तो यह चीज में आपको याद रखना है इसके बाद देखते हैं आज का जो अगला प्रस्ण है जो कि है आपका क्यूचन नमर 8 क्यूचन नमर 8 कहता है कि बियना कांग्रेस किस वर्स आयोजित की गई यह चीज यहाँ पर पूछा गया है तो यह आयोजित किया गया था 1815 इसके बाद आज का जो 9 नमर क्यूचन है वो है कि आखो पर पटी बांदे हुए और तराजू लिए हुए महिदा किस पात का परतिक है किस पात का परतिक है तो यह परतिक है निया एका ठीक है तो यहाँ पे 9 क्यूचन कंप्लिक हो गया इसके बाद जो क्यूचन नमर टेर है यह है इटली का एक ही करण ठीक है और यह इसको बताएंगे ठीक है इसके बाद एक और क्योशन देख लेते हैं क्योंकि एक क्लास में हम देखते हैं टोटल एक दिन में 5 क्योशन तो आज हम देखते हैं अगला क्योशन इसके साथ जर्मनी का एकी करण को भी जो है सो हम यहां पे स्कीप करती हैं तो उसको भी जो हम एक सेप्टेट वीडियो में जो है सो कंप्लिट कर लेंगे ठीक है तो आई देखते हैं आज का सबसे जो अंतिम प्रसन है क्योशन नंबर जो 11 यहां पर है यह कि 19 सदी में यूरो था कि जनता पर अत्याचार जो है सो बहुत ज्यादा हो रहा था इसके बाद जो सेकेंड करने हो है निरंकुष सासम बेवस्था यहां पर सासम बेवस्था कैसा था तो निरंकुष सासम बेवस्था ठीक है अब यहां पर पुछे निरंकुष क्या होता है एक-एक जो यह य comment करके उसको पताएगा किसे ये सीवीर के याँ परवादी विचारों का पर्साद के वजह से ये सु यहां पर यहां पर डिदिल में नहीं लिख सकते हैं तो यहां पर तीसरा है वह क हो जाएगा उदारवादी विचारों का परशाद के वजह से भी जो है सो यहां पे राश्टवात का जो लहर है वो यहां पे डोड़ गया था, ठीक है, इसके बाद जो चवता है वो आपका है Sotantrata, Somantata थथा Bandhetowaknaara, उभात सो Tantrata का Nara और Somantataring और Bandhetowaknaara, इसके वज़ा से भी लोगों में क्या हो गया था राष्टवाद जो है सो जागरित हो गया था ठीक है इसके बाद जो सबसे अंतिम है सिक्षित मर्धेवर्ग की भूमी का और यहां पे जो सिक्षित मर्धेवर्ग के सिक्षित हो जाने से उनका भी जो है सो यहां पे भूमी का जहासो राष्टवाद जो ईरोप में राष्टवाद हुआ था इसके लहर का जहासो एक पर्मोग कारण ये भी है ठीक है मेडील वर्ग का क्या सिक्चित हो जाना ठीक है और इनकी भूमी का जहासो बहुत हैं ज्यादा यहाँ पर महत्पूर्ण थी तो ये कुछ कारण थे जो कि 19 सदी में यूरोप में राष्टवात की लहर के कुछ पर्मोग कारण थे आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये सारे प्रस्ट को और एक हमने वीडियो मनाया है जो कि है इटली में एकी करणिक है इटली में एकी करण से जो भी लगू तो ये प्रस्ट में पूछे जाते हैं या फिर आपके नोलेज के भी उसे हम जब पढ़ाएंगी इटली का एकी करणिक है तो वहाँ पे हम डिटर ने बताएंगे तो वहाँ पे सारा कुछ तो हम बताएंगे इसके अलाबाए एक कारी है जो कि आपको वहाँ से मिलेंगे तो उससे आपको जब हम पढ़ाएंगे इटली का एकी करणिक तो उसमें आपको समझने में आसानी मिलेगा ठीक है तो आप जहाँ से उसको एक बार देख लेजिए उसके बाद हम इटली का एकी करणिक डिटेल वीडियो लेकर आने मौटिवेसन मिलता है और एसे ही और ऱीटवर वीडियो पताने का हमें को हो간 मिलता है और आपको बताने कि यह जू हमारा चैनल है यह घुरे-घुरे आगे कि मेन बटार लेगे आप लोगों के सपोर्ट के वाज़से आप लोगों इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए और अभी तक इस ट्रेनल को सब्सक्राइब ने किये हैं तो जल्दी से आप जहसो इसको सब्सक्राइब कर देजिए और वीडियो को जहसो आपको पत्रेक जो आपका सब्सक्राइब कर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुभ हो जय हिन जय भाद